zeros of polynomial, मतलब polynomial का zeros क्या है जिसे समझते हैं देखिए यह सभी अपना क्या है polynomial है और इस सभी polynomial में क्या है? variable है constant लेकिन हम लोग को अब इस जो है variable पर focus करना है ठीक है तो variables क्या X है हम सभी जानते हैं कि constant की जो होती है उसकी value fixed होता है लेकिन जोता है variable होता है over difference real value ले सबता है तो अगर हम जिस अगर कोई वे real number लेते हैं और x की जगा़ पर put करते हैं और put करने से जो है अगर polynomialule की value 0 आ जाती है तो हम कहेंगे उस real number को किसको उस real number को जो polynomialule को 0 किया है उसको कहेंगे कि polynomial का क्या है 0, 0 है क्योंकि उसने polynomial को 0 कर दिया इसलिए कहेंगे उस real number को, उस real value को जो होता है, क्या कहेंगे polynomial का 0 कहेंगे ठीक है, तो चलिए देखते हैं तो यहां देखिए, सबसे पहले यहां पे आप जो होता है, px first example लेंगे, यहां पे लिखा हुआ, 5 लिखा हुआ यहां, 5x not लिखा, इसको लेंगे, तो आप जानते हैं यह जो होता है, x not जो क्या होता है, यह आपका यह क्या होता है, कि x की जगा पे कोई value put करोगे, तो यहां पे 1 है, क्योंकि x variables के power 0 है, तो हम सभी है, आप यहां पे 1 रखे तो, कुछ भी रखे तो 2 रखे तो, हम ऐसा आपका result 1 देगा, 1 into something, जो भी कुछ होगा, वह आपका वही result देगा, इसका मतलब जो है, इस x की जगा पे, हम कोई भी real number रख रहे हैं, तो यहां पे 0 नहीं आ रहा है, ठीक है, सेकेंड देखते हैं, सेकेंड जो है, यहां पे x plus 2 आ गया, ठीक है, अब यहां पे हम कौन सरी यह number ले, ताकि इस x की जगा पे put करने पे, इस px की values होता है, 0 होजा है, तो अगर हम x की जगा पर, अगर minus 2 लेंगे, तो यह जो कितना होगा, minus 2 प्लस 2, कितना होगा 0, इसका मतलब यह minus 2 जो है, यह minus 2 हो है, क्या है, 0 है, 0 है, किस का? of polynomial जोता है, polynomial Px, Px जोता है, x plus 2 का जोता है, यह क्या है, 0 है, ठीक है, समाज़ गया, इसके बाद यहां पर हम जो ता है Px एक पोल्लोमिय लेते हैं जो कि यहां पर इसकी डिग्री जो ता है 2 है minus 2x minus 3 तो इसकी 0 निकालोगे तो यहां फे factorization method से 0 निकालोगे तो आपका इसका 0 आएगा क्या क्या आएगा चलिए इसको factorization method से हम अगर हम यहां पर put करते हैं कोई भी real number अगर हम यहां पर suppose है हम कितना put कर दें अगर हम यहां पर जो ता minus 1 put करते हैं तो minus 1 के square minus 2 into minus 1 minus 3 तो minus 1 के square 1 minus into minus plus 2 minus 3 तो 2 plus 1 3 और minus 3 that is 0 उसके बाद अगर इसी में हम 3 रखें तो कितना आया तो 3 के square minus 2 into 3 minus 3 होता है तो 9 हो गया 6 हो गया minus 3 हो गया तो 9 minus 9 कितना हो गया 0 हो गया कि नहीं हो गया अब एक और polynomial लेते हैं जैसे यहां पर देखेगा PX equal to जो होता है XQ जो होता है plus 2X square minus 5X minus 6 अब इसका 0 निकालना हो तो हम क्या करेंगे real number अपने से जो मन करें जो real number ले लेके check करेंगे और उसको put करने पे अगर इसकी value 0 जाती है तो हम कहेंगे उस polynomial का 0 है ठीक है तो यहां देखिए अगर यहां पर सबको solve करते चलेंगे तो बहुत time लेगा यहां पर अच्छे कर लेंगे 2 रखेंगे तो polynomial का 0, polynomial की value 0 आएगा अगर minus वहां रखते हो फिर भी जो होता है polynomial के value 0 आएगा अगर आप minus देखते हो तो फिर भी polynomial का value 0 आएगा ठीक है x की जगा पर put करोगे तो एक और polynomial लेते हैं यहां पर px equal to ax plus b अब बताईए इसमें कौन ऐसा रियल नमबर ले ताकि इसका value 0 हो जाए ठीक है तो अगर यहां पे जोता है x की जगा पर जोता है अब minus b by a लोगे तो definitely 0 हो जाएगा क्योंकि a से a cancel हो गया और minus b plus b equal to 0 हो गया हो गया कि नहीं हो गया तो जो हमने real नमबर लिया है यहां पर जो real लिया है minus b by a लिया है यहां पर क्या लिया है minus b by a लिया है यहां पर 2 लिया है minus 1 लिया है minus 3 लिया है और यहां पर जोता है हम लिए हैं कौन-कौन से minus 1 और 3 लिए है यहाँ पर जोता है minus 2 है और अब का यहाँ पर तो इतर आपका है नई 0 दरी ही नहीं रहा है ठीक रही है तो यह जितना भी आप देख रहे हो तो जितना भी आप देख रहे हो इतर पेन के ब्लैक पेन यह minus 2 हो गया यह minus 1 और 3 हो गया और यहाँ पे जोता है आपका 2 minus 1 और minus 3 जो है 3 जो है और minus से B by A जो है यह सभी क्या है इस जो responding जो polynomial है उसके क्या है 0 है क्योंकि इसके value को जब हम variable के जगा पे put कर रहे हैं तो उसके value 0 आ जा रही है ठीक है तो अब यहाँ पे देखिएगा तो आप इसको अगर यहाँ पे ध्यान देंगे कि यहाँ पे जोता है इसकी polynomial 0 नहीं आया है लेकिन इसकी polynomial 2 आया है तो इसके degree कितनी है इसके degree 1 है है नो इसके degree variable की degree कितना 1 है तो अगर degree 1 है तो zeros कितना आया है one यहाँ पे degree कितना है zero है तो एक भी polynomial नहीं आया एक भी जो ता है हमारा क्या नहीं आया है zeros नहीं आया है इसकी degree कितना है two है तो इसमें कितने zero जाये two y है उसके बाद इसकी degree कितना है three है इसमें कितने zero जाये three है इसमें degree कितना है one है के डिगरी हो गया जितना उसके डिगरी होगा मतलब आधिक से आधिक उतना जोता है जीरो होगा ठीक है आधिक से आधिक उतना जीरो उससे कम हो सकता है लेकिन उससे जादा नहीं हो सकता है जैसे में अगर इस पोलनुमियल की जो डिगरी है 3 है तो मैक्सिमम जोता 3 0 हो सकते ह फोर नहीं हो सकता है उसकेस में भी आपको मैक्सिम्म तू होसकता है ठीक है अब सारे चीज पढ़ने के बाद जो हमने निकाले उस का इस पूर हमें बहुत नंबरले के चेक करकर के हम क्या कर रहे हैं उस पॉलनियल का 0 नो find out करें तो क्या कोई एक ऐसा जोता है टेकनिक है जिससे हम उस polynomial का 0 पता कर ले हां वाई टेकनिक है कुछ और नहीं करना है कि जो आपका यह polynomial है polynomial क्या है x प्लस 2 जो है उसे कुछ और नहीं करना है इस पी X को जोता है पी X को equal to zero कर देना प्लने में प्लस 2 को अगर जो है x square minus 2 x minus 3 जोता है इसको equal to 0 कर दोगे तो आपका factorization करोगे तो आपका x plus 1 और x minus 3 आएगा equal to 0 then x equal to जोता है minus 1 और x equal to 3 यहीं तो आपका क्या है zeros है मतलब देखे अगर आपको polynomial का 0 पूछे कि इस polynomial का 0 क्या होगा तो आप कुछ और नहीं करेंगे simplest होता है उस polynomial को equal to 0 कर देंगे जैसे इस equal to 0 कर देंगे तो आप equation solve करने पर बैठ जाओगे equation solve करोगे तो आपका क्या मिलेगा root मिलेगा तो वहीं root जो है वह polynomial का क्या होगा 0 होगा ठीक है अब समाज गया अब देखे इसका कुछ हमने observation किये हैं कि इसका कुछ conclusion निकाले हैं जो कि आपको जानना काफी important हो जाता है तो यहां देखिए कर रहाए कि first में है कि constant polynomial does not have any 0 तो आप ने अभी देखे हो कि जो constant polynomial होता है उसके पास 0 नहीं होता है जैसे 6 हो गया इसको आप आप चाहे तो इसको लिख सकते हैं ऐसे लिख सकते हो लिख सकते हैं लेकिन अगर एक्स की जगह पे आप जो ता 2 रखते हो तो आप जानते हो किसी भी real number का power 0 जाती है तो वह क्या देता है 1 देता है तो that means वहीं number आ जाता है मतलब 0 आ ही नहीं रहा है इसका मतलब जो है constant polynomial का 0 नहीं होता है ठीक है उसके बाद कर रहा है कि every linear polynomial has 1 and only 1 0 मतलब अगर linear polynomial है उसके पास कितना होगा 1 0 होगा क्यों क्योंकि उसके degree जोता है कितना है उसके degree जो है 1 है तो हमने आप लोगों समझाए है कोई भी polynomial है अगर उस polynomial का जोता है degree जितना होगा तो उसकी 0 जो है जादा से जादा उतना हो सकता है लेकिन उससे जादा नहीं हो सकता है अगर उसके degree 4 है तो उसके maximum zero जोता है four हो सकता है three हो सकता है two हो सकता है one हो सकता ना भी हो सकता है ठीक है लेकिन four से ज्यादा नहीं हो सकता है ठीक है अब बात आती है zero may may or may not be may or may not be the zero of the polynomial zero जो है जो zero अगर हम जानते हैं कि कोई भी real number put करने पर पूट करने पर अगर polynomial की value को zero करता है तो वह polynomial का zero है तो क्या zero भी तो real number है अगर हम zero को उस x के जाब पूट करते हैं तो क्या उसकी values होता है पूलनोमियल का value zero आएगा यह हो भी सकता है ना भी हो सकता है वह depend कर रहा है आपके polynomial पे अब सारे एक example लेंगे तो बहुत difficult विडियो लंबा होते जारा ठीक है उसके बाद कर रहे पूलनोमियल के पास रिपीडे जीरो होता है मतलब कहाने का ठीक है देखिए का यहां पर यहां पर x square है minus 2x है plus 1 है यहां ऐसे मालें जिए x square minus 4 इसको लिख सकते हो x minus 2 इसकी जो तरह 2 0 हो जाएंगे इसको 2 1 minus 1 plus हो यह नहीं हो सकते ठीक है यहां देखिएगा तो इसकी 0 निकाला है सिंपली इसकी का करेंगे x square यह कितना होगा 1 तो 1 होगया minus 1 minus 1x minus 1x plus 1 ठीक है तो यहां से x कमन कर लेंगे x minus 1 यहां से minus 1 तो x minus 1 तो x minus 1 into x minus 1 तो x equal to 1 और x equal to 1 देखिए इसकी जो तह है पोल में इस पोल में जो 0 आया है सेम आया है दोनों 1 1 आया है आया है कि नहीं आया है तो यहीं कर रहा है तो कर रहा है उसके बाद कर रहा है कि number of zeros of a polynomial से जाधा नहीं हो सकता है। अब लास्ट में सारे पढ़ने के बाद अब हम लोग को leiLac जाएं कि इतना पढ़ें तो क्या इसका लेक्ष में कोई एससे कम हो हो सकता है जब आप आप वोल्नुमियल का craft Raw करोगे तो आपको कहा तक किragt car बताईए कि polynomial पोल्नमियल जोता है X-axis को कितने बार काट रहा है तो उसके 0's के help से आप पता कर पाओगे कि polynomial जोता है polynomial के degree जितनी होगी उतने जो है उस X-axis हो काट करेगा ठीके अगर उसके degree 2 होता है तो maximum जोता है x-axis को 2 point पे cut करता है cut करेगा अगर उसके degree 1 है तो maximum 1 point पे cut कर सकता है यह सारे चीज आपको ध्यान दिने लेकिन इस सबको बताएंगे graph के यल्प से फिर video लंबा हो जागा उसके बाद हमने इसको इस point को जोता है आपको एक अलग वीडियो बंदा पता देंगे कि जोता है polynomial की जितनी degree होती है अधिक से अधिक वह chances होती है कि x-axis को उतने times cut करेगा काटेगा ठीक है तो उमीद करते हैं आपको वीडियो अच्छा लगएगा तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज चैनल को like and subscribe प्लीज जरूर करें क्योंकि आपका like and subscribe ही motivate करता हो thank you my friends